नमस्कार दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए नुस्खा लेकर के आई हूँ, ये नुस्खा आपके चेहरे को खूबसूरत गोरा बना देगा। साथ ही साथ जो त्वचा आपकी डल पड़ जाती है तो डलनेस को ख़त्म करता है, यानी कि त्वचा पर निखार लाता है। चेहरे पर अगर आपके दाग धब्बे हैं, पिम्पल्स हैं, यानी कि आपके मुहासे हैं, तो वो भी आपके ख़त्म हो जाएगा। एक दिन में अगर मुहासे हैं तो आपके एक दिन में ही मुरझा जाएंगे। पुराने से पुराने पिम्पल्स को भी ये जड़ से ख़त्म करने की ताकत रखता है। ये इतना अच्छा नुस्खा है। ये क्या है दोस्तों? ये है फिटकरी। फिटकरी जो कि आप सभी लोग जानते हैं, सफाई करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है और पिम्पल्स के लिए तो बिल्कुल रामबाण का ये नुस्खा है, रामबाण की तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्या किया है, मैंने फिटकरी का पाउडर पहले से ही तैयार करके रखा है इसी कटोरी में। तो आप क्या करें, फिटकरी को कूट करके आप पाउडर बना लें या फिर मिक्सी के जार में डाल करके इसका बारीक पाउडर बना लें। ठीक है, आप घर पे ही पाउडर तैयार करिए, तभी आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, आधा छोटा चम्मच फिटकरी का पाउडर ले लिया है। आप सभी लोग जानते हैं फिटकरी जो होती है वो सफाई का काम बहुत तेज़ी से करता है। कैसी भी धूल मिट्टी गंदगी आपके त्वचा पर है वो जड़ से ख़त्म करेगा और पिम्पल्स को एक दिन में ही मुरझा देगा। आपको क्या करना है, दूसरी जो सामग्री लेनी है ये है दोस्तों कपूर। कपूर बिल्कुल एंटीबायोटिक की तरीके से काम करेगा आपकी त्वचा पर, ठीक है ना। आपके त्वचा पर पिम्पल्स हैं या फिर झाइयाँ हैं, यानी कि पिगमेंटेशन जड़ से ख़त्म करेगा। यानी कि उपाय तो एक है, यानी नुस्खा एक है, लेकिन इसके जो फायदे हैं अनेक हैं। तो यहाँ पर मैंने एक टिकिया डाल दिया है कपूर का और कपूर का पाउडर बना करके डाल दिया है और इसमें मैंने आधा छोटा चम्मच डाल दिया है फिटकरी का पाउडर। अगली जो सामग्री है ये है दोस्तों नारियल का तेल, यानी कि कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच। नारियल का तेल त्वचा को टाइट करता है, ब्राइट करता है और त्वचा के पिम्पल्स को, दाग धब्बों को, झाइयों को जड़ से ख़त्म करने की ताकत रखता है। आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करोगे और आप अपने पार्लर जाना भूल जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपकी त्वचा पर बहुत ही ज़्यादा निखार आने वाला है, बहुत ही ज़्यादा आपकी त्वचा सॉफ्ट खूबसूरत होने वाली है। एक भी दाग धब्बे आपके त्वचा पर नहीं बचेंगे। तो आपको क्या करना है, सारी चीज़ें डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आपको इसको कैसे यूज करना है अपने चेहरे पर वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो नुस्खा जब आप बनाएंगे ना, इसको एक बार में ही बना करके रख लीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने चेहरे को, यानी कि अपने चेहरे को अच्छे से पानी से साफ कर लेना है। ठीक है, पानी से साफ करने के बाद में आप इस नुस्खे को लीजिए, यानी कि इस ऑयल को लीजिए अपने हाथों में और आप अपने पूरे चेहरे पर लगा लीजिए।
आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं अगर आप अपने चेहरे को खूबसूरत गोरा बनाना चाहते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ पिंपल्स पर इसको यूज करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से कॉटन का यानी कि रुई लीजिए और इससे आप अपने पिंपल्स पर इस पेस्ट को लगा लीजिए, ठीक है। लगा करके जैसे कि अब मैं अपने हाथों में बता रही हूँ, आपके जहाँ जहाँ पिंपल्स हैं, मान ली मान लीजिए बहुत से लोगों को ऑयल पसंद नहीं होता है, तो आप सिर्फ अपने पिंपल्स पर इस तरीके से लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है ना। और मैं तो यही बोलूँगी कि आप अपने पूरे चेहरे पर इसको लगाइए, आप देखना कैसे एक बार में ही निखार आता है आएगा इससे। ये इसे मैंने भी यूज किया है, ठीक है। तो मैंने पिंपल्स इसलिए बोला है कि अगर किसी किसी के पिंपल्स हैं तो आप इसको यूज कर सकते हैं इस तरीके से भी, जैसे कि सिर्फ पिंपल्स में लगाना तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं, और अदरवाइज़ आप पूरे चेहरे पर इसको लगा सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप देखना कैसे निखार आता है। अगर आप सिर्फ पिंपल्स पर यूज कर रहे हैं तो एक दिन में ही पिंपल्स आपके मुरझा जाएंगे, और आप इसके इसको आप करीबन आठ से दस दिन तक यूज करेंगे तो आपके चेहरे पर एक भी पिंपल्स, एक भी दाग धब्बे नहीं बचेंगे। तो आपको क्या करना है, लगा करके एक घंटे के लिए छोड़ देना है और उसके बाद में सिर्फ सिंपल यानी नॉर्मल पानी से इसको साफ़ कर लेना है। इस तरीके से अगर आप रोज़ नियम से अपने चेहरे पर इसको लगाते हैं तो 10 दिन तक इसको लगा लीजिए। अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, पिंपल्स हैं, वो आप देखना आपके कैसे ख़त्म होते हैं, ठीक है। और त्वचा पर निखार भी आएगा। और अगर आप हमेशा अपनी त्वचा पर निखार लाना चाहते हैं, हमेशा आप चाहते हैं कि आपकी त्वचा बिल्कुल खूबसूरत गोरी जमा दिखती रहे और आपकी उम्र को छुपाती रहे, यानी कि आपकी उम्र से आपको नया दिखाती रहे, ठीक है ना, बढ़ती उम्र से बचाएगी, बचाता रहे ये नुस्खा, तो आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल करिए और आप देखिए इसका गजब का कमाल। बहुत अच्छा है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।